और वहीं पानिपत्मे आमाद्मी पार्टी प्रदीश उपाध्यक्र अनुराग धांडा शामिल हुए अनुराग धांडा ने हरियाणा सरकार पनिशाना साधा 2021 में हरियाणा में आमाद्मी पार्टी की सरकार होगी कॉंग्रेस, बीज़पी, जेज़पी और इनैलो को बताया हरियाना में फेट तो नुराग धानडा ने हरियाना सरकार पनिशाना साधा है 2024 में हरियाना में आम आदमी पार्टी की सरकार होगी ये भी कहा ये पहली बार आम आदमी पार्टी आई है जो इन मुद्दों के उपर राजनीती भी करती है और इन मुद्दों को सफलता पूरवक सरकार आने पर पूरा भी करती है इसलिए सभी लोगों का ये बीजेपी, कॉंगरेज, जेजेपी, इनेलो, इनसे मोभंग होना शुरू हो गया है लोगों को पता चल गया है कि राज चलाना, सरकार चलाना कोई बड़े तुर्रम खान लोगों का काम नहीं है आम जनता भी अपना राज चला सकती है, अपनी सरकार बना सकती है इसलिए आम जनता अब अपनी सरकार बनाने की तयारी कर रही है मैं जगे जगे जनता के बीच में जाता हूँ तो पूछता हूँ अगर घर की सफाई करनी हो, हाथ से सफाई हो जाएगी क्या? सारे दिन भी फर्ष पे हाथ मारते रोगे तो घर साफ नहीं होगा कमल के फूल से सफाई हो जाएगी क्या कमल का फूल लेकर लगे रहना सारे दिन घर साफ नहीं होगा घर साफ करना है तो किस चीज की ज़रुत पड़ती है जाडू की ज़रुत पड़ती है ये सारी जनता को समझा गया अगर हर्याना को साफ करना है तो जाडू की ज़रुद पड़ेगी भरेश्टा चार खतम करना है तो जाडू की ज़रुद पड़ेगी लोग पूरी ताकत के साथ हम आदमी पार्टिक